जानकारी के मुताविक ग्राम सेरसा निवासी ग्याप्रिशाद 50 वर्ष मौरानीपूर में रहता है गुरुबार को किसी शादी में सम्मलित होने के लिए पतनी सहे तुरई गया हुआ था शुक्रवार को सुबह करीब 10 बजे जब वह पूँच कस्वे के नेशनल हाइवे से अपने ग्राम सेरसा जाने के लिए कस्वे की तरफ जाने के लिए मुड़ा ही था कि तभी पीछे से आरहे तेज रफ्तार ट्रक क्रमा कैनल 01.217 ने मोटर साइकल में जोरदार टककर मारदी जिससे बाइक के पीछे बैची चालक की पतनी उचल कर दूर जा गिरी वही ग्या प्रशाद ट्रक के नीचे आ गया जिससे उसकी दर्दनाक मोग पर ही मौत हो गई दुरघटना के बाद थोड़ी ही दूरी पर ट्रक चालक ट्रक को साइड में खड़ा कर मौके से भाग गया सूचना पर पहुँचे प्रभारी निरीक्षक विमलेश कुमार एवं उपनिरिक्षक ब्रजेश साहु ने शव का पंच नामा कर विचेदन के लिए भेजा जनपद के कस्वा पूँच के पास राष्ट्रिय राज्यमार पर पूँच कटके पर आज सुबह करीब दस बजे एक दिल दहलाने बाली दुरघटना घटित हुई जिसमें एक बाइक चालक की घटना स्थल पर ही दरड़नाक मौत हो गई चालक के अच्छाओ के चालक का जो अ चुर्ड़त अच्छाओ ऑचालक के और अच्छाओ 0